देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कमपनी मारूती सुजूकी भारत में अब अपनी नई SUV गाणियों को लॉंच करने की तयारी में है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबे कमपनी एस्प्रेसो जिमनी और वितारा फेसलिफ्ट को भारत में इस साल के अंतक या फिर आटो एक्सपो 2020 में पेश कर सकती है मारूती सुजूकी अपनी मिनी SUV जिमनी को भारत में लॉंच करने की तयारी कर रही है माना जा रहा है कि भारतिय कार बजार में जिमनी को जिपसी के नाम से उतारा जा सकता है इस नई गाली को कमपनी अपने नेकसा के जरिये बेचेगी यानि आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि ये प्रिमियम मिनी SUV होगी सोर्स के मताबिक कंपनी नई जिपसी में 1.5 लीटर के 15 भी पेट्रोल इंजन मिल सकता है ये इंजन 5 स्पीड मैन्वल और 4 स्पीड आटोमेटिक ट्रांस्मिशन से लेस होगा इतना ही नहीं इसमें 4WD का भी आप्शन मिल सकता है जिमनी इस साल के अंतक भारत में आ सकती है वहीं जिमनी के अलावा मारूती नई एस्प्रेसो को भी भारत में लाने की तयारी में है ये एक माइक्रो SUV होगी सोर्स के मताबिक कंपनी इसे दिवाली से पहले लांच कर सकती है कंपनी इसे फाइनल मॉडल को अपने अरीना डीलर्शिप से बेचेगी नई एस्प्रेसो में डिजाइन इसका सबसे बड़ी खुबी में से एक होगा इसे युद को ध्यान में रख कर बनाया जाएगा एस्प्रेसो का ग्राउंड क्लियरेंस 180 मिलिमीटर हो सकता है की कायास में नई एस्प्रेसो को कंप्री अपने लेटेस हार्ट रेट प्लेट फॉर्म पर बनाएगी अब आपको बताते हैं कि मारूती अब नई वितारा ब्रेजर पर काम कर रही है हमारे सोर्स के मताबिक अगले साल आटो एक्स्पो के पहले दिन और पहला लॉंच मारूती सुजूकी की नई वितारा का होगा नई फैसिलिस्ट वितारा में नया 1.5 लीटर का विये 6 पेट्रोल इंजन लगा होगा ये वही इंजन है जो समय मौझूद सियाज और एटीगा को पावर देता है नई वितारा ब्रेजर में इस बार कई बड़े बदलाब देखने को मिलेंगे ब्योरो रिपोर्ट दिडेली टूडे न्यूज